हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का फिर से एक नए वीडियो में। ठीक है, जो भी बच्चे का फर्स्ट राउंड में सीट अलॉटमेंट हुआ है बिहार इंजीनियरिंग का, वो इस वीडियो को ज़रूर देखें। ठीक है, इस वीडियो में हम आपको बताएंगे डॉक्यूमेंट से रिलेटेड, ठीक है, सारी चीज़ें हम आपको बताएंगे। अगर आपके पास कोई डॉक्यूमेंट नहीं भी है फिर भी आपका सीट अलॉटमेंट होगा। इस वीडियो को देखने के बाद डॉक्यूमेंट से रिलेटेड जो भी कन्फ्यूज़न है वो आपको क्लियर हो जाएगा। ठीक है, इस वीडियो को देखने के बाद आपको किसी यूट्यूबर की वीडियो को देखने की ज़रूरत नहीं पड़ने वाली है। ठीक है, अगर आप लोगों ने सीट अलॉटमेंट ऑर्डर डाउनलोड नहीं किया है, उस पर मैंने वीडियोस बना दिए हैं। अपग्रेड और फ्रीज क्या है इस पर भी मैंने वीडियोस बना दिया है। फर्स्ट राउंड में सीट अलॉटमेंट हुआ है तब क्या करना है, सेकंड फर्स्ट राउंड में सीट अलॉटमेंट नहीं हुआ है तब क्या करना है, फर्स्ट राउंड में जो सीट अलॉट हुआ है कॉलेज पसंद नहीं है तो अब क्या करना है, उस पर मैंने वीडियोज़ बना दिया है। अगर आप लोगों ने उस वीडियो को नहीं देखा है तो जा करके हमारे यूट्यूब चैनल पर देख सकते हैं। ठीक है, तो चलिए डॉक्यूमेंट से रिलेटेड आपको इन्फॉर्मेशन जो है वो मैं आपको बताता हूँ। ठीक है, तो डॉक्यूमेंट के लिए देख सकते हैं बहुत सारे कॉलेजेस ने अपना जो फॉर्मेट है उसको बताया है कि ये सब डॉक्यूमेंट जो है वो लेकर के आना है। तो मैं बारी बारी से वीडियो थोड़ा लंबा हो जाएगा, लेकिन देखिएगा डॉक्यूमेंट से रिलेटेड सारा डाउट आपका क्लियर हो जाएगा। ठीक है, सबसे पहले देखिए टेंथ और ट्वेल्थ का आपको मार्कशीट रहना चाहिए। अगर आपके पास पासिंग सर्टिफिकेट नहीं है फिर भी काम चल जाएगा, क्योंकि जो बच्चे टेंथ सीबीएसई से हैं उनको पासिंग सर्टिफिकेट नहीं मिलता है। तो मार्कशीट जो है, जो डिप्लोमा वाले हैं उनको डिप्लोमा का मार्कशीट रहना चाहिए। ठीक है, टेंथ और ट्वेल्थ का जो मार्कशीट है वो रहना चाहिए। ठीक है, इसके बाद इसके बाद जो जो नेक्स्ट डॉक्यूमेंट है वो है आपका, देखिए यहाँ पे कास्ट सर्टिफिकेट। अगर आपके पास पुराना है फिर भी काम चल जाएगा, अगर आपने अप्लाई किया है रिसीविंग है फिर भी काम चल जाएगा। अगर आपके पास अभी नहीं है तो आपको 15 से 20 दिनों का टाइम दिया जाएगा, आप document verification में बिल्कुल जाएं। ठीक है, ठीक है, document verification में जाए, आपका document verification हो जाएगा। ठीक है, कैरेक्टर सर्टिफिकेट आपके पास नहीं है, अगर आप किसी ने कॉलेज में एडमिशन ले लिया है, ठीक है, अगर आपके पास जीरोक्स है तो वो भी दे सकते हैं, नहीं तो इसकी भी ज़रूरत नहीं है। ठीक है, आपका document verification हो जाएगा, आपको 15 से 20 दिन का टाइम दिया जाएगा, कॉलेज में देना होगा। इनकम सर्टिफिकेट के साथ भी वही बात है, एडमिट कार्ड आपको रखना है जेईई मेंस का, ठीक है, छः फोटोग्राफ आपको रखने हैं। ठीक है, इसके बाद मैं सारा डॉक्यूमेंट के रिलेटेड सारा इन्फॉर्मेशन इस वीडियो में दूंगा। ठीक है, स्किप मत कीजिएगा, और भी चीज़ें मैं आपको बताऊंगा इसमें। उसके बाद डिसेबल कोटा से अगर आपने एडमिशन लिया है तो डिसेबल कोटा का सर्टिफिकेट, आधार कार्ड रहना चाहिए, सीएलसी कॉलेज लिविंग सर्टिफिकेट बहुत सारे बच्चों के पास नहीं होगा, अगर आपके पास नहीं है फिर भी आप document verification में जाइए। ठीक है, 15 से 20 दिनों का आपको समय दिया जाएगा एडमिशन के बाद। ठीक है, उसके बाद नेक्स्ट जो है वो हमारा डॉक्यूमेंट है, देखिए नेक्स्ट जो डॉक्यूमेंट है हार्ड कॉपी, ठीक है, पार्ट ए और पार्ट बी। पार्ट ए और पार्ट बी क्या होता है, ये होता है कंफर्मेशन पेज। जब आप ugeac का फॉर्म फिलअप किए होंगे उस समय दो तीन पेजों का एक कंफर्मेशन पेज निकला होगा, वही अगर आप अभी भी डाउनलोड करना चाहते हैं तो बीसीसी के ऑफिशियल वेबसाइट से ईमेल आईडी और पासवर्ड से लॉगिन करके डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। देखिए उसके बाद डीडी, डीडी फोर तैंतीस सौ, ठीक है, जनरल ओबीसी आरएस इतना सौ, ठीक है। देखिए जनरल और ओबीसी को जो है वो तैंतीस सौ तीस रुपया लगेगा, ठीक है, और ईबीसी को बत्तीस सौ दस रुपया लगेगा। आप वहाँ पे कैश भी दे सकते हैं, डीडी से भी पैसा दे सकते हैं और कैश भी पैसा वहाँ पे दे सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। डिमांड ड्राफ्ट कैसे बनेगा, डिमांड ड्राफ्ट आपको बैंक से बनेगा, चेक जैसा होता है डिमांड ड्राफ्ट वो आपके बैंक से बनता है, ठीक है। आपको डिमांड ड्राफ्ट जो है वो Nalanda college of engineering Chandi के बिहाफ में बनवाना है, जिस भी कॉलेज में आपका अलॉट हुआ है उसके बिहाफ में बनवाना होगा, ये नहीं कि नालंदा में ही बनवाना है, ये मैं आपको बता रहा हूँ, ठीक है। जिस बच्चे का नालंदा इंजीनियरिंग कॉलेज चंडी में हुआ है उनको इस कॉलेज के लिए बनवाना है, ठीक है। उसके बाद एंटी रैगिंग, ठीक है, मेडिकल सर्टिफिकेट, इसकी अभी कोई ज़रूरत नहीं है, ठीक है। अगर फिर भी आप इसको बनवाना चाहते हैं तो हम इसका फॉर्मेट जो है हमारे टेलीग्राम चैनल पे है, ठीक है। टेलीग्राम चैनल का लिंक आप सबों को वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, ठीक है। यहाँ पे देखिए मैं आपको बता देता हूँ, यहाँ पे देखिए ये है आपका मेडिकल, मैंने डाल दिया है यहाँ पे चैनल पे। देखिए ये हो गया नालंदा कॉलेज ऑफ इंजीनियरिंग के लिए। वैसे ही आपको जिस कॉलेज में अलॉट हुआ है उसके वेबसाइट को विजिट करेंगे तो आपके उसके वेबसाइट पर आपको क्या होगा कि ये फॉर्मेट जो है वो मिल जाएगा, ठीक है। ये फॉर्मेट आपको कॉलेज के वेबसाइट पर मिल जाएगा। देखिए आपको क्या करना होगा, कुछ नहीं करना है, नॉर्मल आप 200-300 में भी मेडिकल सर्टिफिकेट बनवा सकते हैं। मीन्स आपको बस इसमें साइन लेना है, ज़्यादा आपको इलाज वगैरह नहीं करवाना है। बस एक कोई मेडिकल सर्जन, ठीक है, जो रजिस्टर्ड हो, साइन मोहर करवा लीजिए, फिलअप करके दे दीजिए, ज़्यादा देखने के लिए नहीं आते हैं, ठीक है। उसके बाद ये हो गया डिक्लेरेशन बाय द कैंडिडेट, ठीक है। डिक्लेरेशन मतलब क्या हो गया कि आप अगर कुछ भी नहीं देते हैं, ठीक है, कोई सर्टिफिकेट नहीं देते हैं तो ये डिक्लेरेशन हो गया आपका। टाइपिंग ऑफ रैगिंग के लिए है ये, ठीक है, रैगिंग के लिए है, ठीक है। अगर आप कोई भी डॉक्यूमेंट नहीं देते हैं उसके लिए आपको एक अंडरटेकिंग जो है वो भरना पड़ेगा कि इतने दिनों में मैं दे दूंगा, नहीं तो आपका एडमिशन नहीं होगा, ठीक है। ये एंटी रैगिंग के लिए है। एंटी रैगिंग वगैरह भी जो है वो नहीं देना है, ठीक है। इसका, इसके बारे में भी वीडियो मैं आप सबों को पूरा डिटेल में बताऊंगा, आप document verification में जाइए, ठीक है। इसी तरह और भी कॉलेजेस हैं, ठीक है, मैं बता देता हूँ। देखिए ये हो गया बख्तियारपुर इंजीनियरिंग कॉलेज का, ठीक है, ये हो गया आपको बख्तियारपुर इंजीनियरिंग कॉलेज का। तो बख्तियारपुर इंजीनियरिंग कॉलेज में क्या है, देखिए ये अच्छे से लिखा है, ठीक है, चंडी वाला तो जैसे तैसे लिख दिया है। अलॉटमेंट ऑर्डर का 3 कॉपी आपको लेकर के जाना है, चेक स्लिप और बायोमेट्रिक फॉर्म बीसीसी के ऑफिशियल वेबसाइट पर आप सबों को मिल जाएगा। यहाँ पे 11 नंबर में देखिए, यहाँ पे 11 नंबर में है चेक स्लिप बायोमेट्रिक फॉर्म। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे, ये है चेक स्लिप बायोमेट्रिक फॉर्म, ठीक है। इसका क्या काम है उस पर मैंने एक वीडियो बनाया है, उस वीडियो को जाके देखिए, सारा इन्फॉर्मेशन आपको मिलेगा, ठीक है। इसको भी प्रिंट करके आपको लेकर के जाना है, ठीक है।
उसके बाद मैं कहाँ पे बता रहा था, ठीक है, देखिए उसके बाद आपको बायोमेट्रिक फॉर्म का दो दो कॉपी जो है वो आपको लेकर के जाने हैं, ठीक है, ये हो गया। उसके बाद hard copy online submission part A part B मैंने बता दिया था, ठीक है। बीसीईसी का एडमिट कार्ड और स्कोर कार्ड, ठीक है, आपको बीसीईसी के आपके पास नहीं है तो बीसीईसी का ऑफिशियल वेबसाइट से डाउनलोड कर लें। उसके बाद है रैंक कार्ड आपका बीसीईसी का, चॉइस स्लिप जो आपने चॉइस फिल किया था लॉक करने के बाद जो प्रिंट हुआ था वो लेकर के जाना है, ठीक है। उसके बाद टेंथ ट्वेल्थ का मार्कशीट, ठीक है, पासिंग सर्टिफिकेट, इसके बारे में मैंने बता दिया है। सीएलसी टीसी वगैरह नहीं है, माइग्रेशन नहीं है, फिर भी आपका document verification हो जाएगा। कास्ट रेजिडेंस सर्टिफिकेट नहीं है, पुराना भी है तो काम चल जाएगा। इनकम सर्टिफिकेट आपके पास पुराना भी है फिर भी काम चल जाएगा, ठीक है। लेकिन आप ज़्यादा से ज़्यादा कोशिश करें कि ज़्यादा से ज़्यादा डॉक्यूमेंट लेकर के जाएँ, ठीक है। उसके बाद माइग्रेशन सर्टिफिकेट वगैरह नहीं है तो काम चल जाएगा, ठीक है। डिसेबिलिटी, जो डिसेबल कोटा से एडमिशन लिए हैं उनको डिसेबिलिटी डिसेबिलिटी का सर्टिफिकेट, मेडिकल सर्टिफिकेट की अभी ज़रूरत नहीं है, एंटी एंटी रैगिंग का भी ज़रूरत नहीं है। और एक आता है year gap. Year gap certificate क्या होता है? ईयर गैप सर्टिफिकेट होता है अगर आप टेंथ के बाद ट्वेल्थ के बाद दो साल का गैप है, अगर उससे ज़्यादा है तो आपको ईयर गैप सर्टिफिकेट लगेगा। ये कोर्ट से बनता है, सिविल कोर्ट में आप किसी वकील से कांटेक्ट कर सकते हैं, सात सौ, आठ सौ, आठ, एक हज़ार के अंदर बन जाएगा। छः passport size photo, Aadhaar card और जो भी डॉक्यूमेंट है उसका आपको दो सेट ले जाना है, जीरोक्स, ओरिजिनल के साथ साथ जीरोक्स भी, ठीक है। उसके बाद और मैं आपको बता रहा हूँ आगे, ठीक है, जब मैं document verification करवाने गया था तो किस तरीके से document verification हुआ था वो मैं आपको एक सेकंड दिखाता हूँ, ठीक है। आप लोग वीडियो पे बने रहें। देखिए ये है मेरा document verification का, ठीक है, जिस समय मैंने 2019 में एडमिशन लिया था वो उस समय का है, ठीक है। तो यहाँ देख सकते हैं कि जो जो डॉक्यूमेंट आपका वेरीफाई होगा यहाँ पे वेरीफाइड लिखा जाएगा, नहीं वेरीफाई होगा तो नो वेरीफाई लिखाएगा, ठीक है। ये सब चीज़ आपका वेरिफिकेशन में देखेगा, ठीक है। यहाँ पे आपको anti ragging, year gap, medical, check slip, biometric form, ये एंटी रैगिंग गैप सर्टिफिकेट वगैरह, मेडिकल वगैरह आप बाद में दे सकते हैं, ठीक है। ये सब चीज़ आपका वहाँ पे देखेगा, ठीक है। और आपको पैसा देना पड़ेगा, ठीक है। आपका document verification जो है वो हो जाएगा। जो भी बच्चे को कोई कंफ्यूजन है, डाउट है तो टेलीग्राम पे कांटेक्ट करें, इंस्टाग्राम पे कांटेक्ट करें या WhatsApp ग्रुप के माध्यम से मैसेज कर सकते हैं, WhatsApp पे भी मैसेज कर सकते हैं, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, थैंक्स फॉर वॉचिंग।